Hello everyone, welcome to deeplylearn. We are going to start a series on JavaScript for beginners. इसमें आपको अगर programming language के बारे में कुछ भी नहीं पता, कोडिंग के बारे में आपके पास Zero नॉलेज है, तो ये सीरीज आपको हेल्प करेगा to understand what is the coding and how what is the programming, how to code. So हम अभी JavaScript programming language को लेकर चल रहे हैं। जो और JavaScript को मैं क्यों रिकमेंड कर रहा हूँ आपको लर्न करने के लिए, ये इन पॉइंट्स के मदद से मैं आपको समझाने की कोशिश करूँगा। तो पहला पॉइंट क्या है कि it's the most popular programming language. According to Stack Overflow dot com, ये एक वेबसाइट है जिसकी रिपोर्ट के according JavaScript is the most popular programming language used by professional developers today. सबसे ज़्यादा अगर कोई programming language use होती है तो है आपका JavaScript. और इसके यूजेज क्या है कि आपको फ्रंट एंड या बैक एंड, फ्रंट एंड मतलब कि आपके वेब ब्राउज़र पे जो आपको दिखता है वहाँ पे भी आप यूज कर सकते हैं, और बैक एंड यानी कि जो सर्वर साइड है जहाँ से आपका डेटा प्रोसेस होकर आ रहा है, सर्वर साइड में भी आप यूज कर सकते हैं। सेकेंड पॉइंट है it's in your browser. Browser का जो डिफ़ॉल्ट लैंग्वेज है वो आपका JavaScript ही है। आप अगर अपना ब्राउज़र ओपन करिए तो आप डायरेक्टली JavaScript के कंसोल को ओपन कर सकते हैं और ब्राउज़र में ही आप अपना JavaScript के कोड को लिख सकते हैं। थर्ड पॉइंट है JavaScript also exist outside of the internet. इसका मतलब क्या है कि JavaScript जो है ये इंटरनेट के आउटसाइड मीन्स कि जो आज के आज के डेट में जो लेटेस्ट टेक्नोलॉजीज है like IoT, internet of things, native apps जैसे कि iOS, Android application, या फिर आपको क्रॉस प्लेटफॉर्म डेस्कटॉप ऐप्स आपको क्रिएट करना है वो भी आप JavaScript में कर सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा JavaScript is ideal for newbies. इसका मतलब यही है कि JavaScript क्या है कि इसमें आपको डेवलपमेंट एनवायरनमेंट सेट करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये आपके ब्राउज़र में ही आ रहा है एक्चुअली, तो आप वहाँ से डायरेक्टली यूज कर सकते हैं और उस पर आप अपना प्रैक्टिस कर सकते हैं, स्टार्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट है हमारा JavaScript is easy to learn. इसका मतलब क्या है कि JavaScript जो है एक प्रॉपर एक नेचुरल लैंग्वेज आप कह सकते हैं। इसको लर्न करना बहुत ही आसान है कंपेरिजन टू अदर जो लैंग्वेज है। लाइक फॉर एग्जांपल हम बात करें तो C programming language, C plus plus programming language, उन सब के कंपेरिजन में JavaScript एक बहुत ही सिंपल programming language है जिसके हेल्प से आप कोडिंग के स्टैंडर्ड्स को समझ सकते हैं, कोडिंग में क्या कैसे हमारा फ्लो चलता है उसको अगर एक बार आप समझ लिए तो फिर आप किसी दूसरे लैंग्वेज में भी अगर आप स्विच करना चाहें तो ईजी होगा, आप स्विच कर सकते हैं। नेक्स्ट स्टेप है, नेक्स्ट हमारा पॉइंट है you can create visual effects and other eye catching aesthetic features. इसका मतलब क्या है कि JavaScript से आप जो वेब पेजेज बनते हैं वो आप इतना इंटरेक्टिव वेब पेज बनाएंगे जो कि बहुत ही अच्छा दिखेगा, उस पर जो विजुअल इफेक्ट्स होंगे ये आई कैचिंग होंगे जो कि दिखने में बहुत ही बेहतर लगेगा।
JavaScript is versatile. इसका मतलब सिंपल सा है कि JavaScript जो है ये ना सिर्फ फ्रंट एंड में बल्कि बैक एंड में भी यूज हो सकता है और आज के डेट में ये बहुत ही हाई डिमांड में है in the back end side as well as on the front end side. Front end में तो ये पहले से ही था, बट बैक एंड में भी इसका बहुत ही हाई डिमांड है, इसलिए JavaScript is a versatile. JavaScript also affects big data and the cloud. अभी आज के डेट में JavaScript को big data and the cloud side में भी यूज किया जा रहा है। इसमें क्या है कि जो एक होता है जेसॉन, JavaScript ऑब्जेक्ट नोटेशन, ये क्या है कि डेटा एक्सचेंज करने का आज के डेट में मोस्ट कन्वीनियंट वे है। जेसॉन फॉर्मेट में ही डेटा हम एक जगह से दूसरे जगह ट्रांसफ़र करते हैं या फिर प्रोसेस करते हैं। नेक्स्ट पॉइंट क्या है, it's a valuable tool for game designers. आज की डेट में आप जानते हैं कि गेम एक बहुत ही बिग इंडस्ट्री हो गई है गेमिंग की, तो उसमें भी जो डेवलपर्स हैं हमारे गेम डेवलपर्स, उसमें भी JavaScript का यूज होता है। और फाइनली अगर हम लास्ट पॉइंट की बात करें तो the career potential is sky rating. इसका मतलब क्या है कि अगर आप JavaScript जानते हैं तो आपका कैरियर बहुत ही तेज़ी से ग्रो करेगा, क्योंकि ये JavaScript आपका फ्रंट एंड में भी यूज होता है, बैक एंड में भी यूज होता है, हर फील्ड में आप देख सकते हैं, like artificial intelligence, big data, cloud, IoT, everywhere is being JavaScript is being used. So JavaScript आपको सीखना चाहिए। इसमें तो हमने ये देखा कि JavaScript हमें क्यों सीखना चाहिए। एक मैं छोटा सा इंट्रोडक्शन JavaScript का देता हूँ, उसके बाद से हम नेक्स्ट videos में JavaScript के से उसके बेसिक्स को धीरे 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 हम स्टार्ट करेंगे सीखना। अभी आपको ये आइडिया लग गया है कि JavaScript एक बहुत ही पॉपुलर programming language है जो कि हर फील्ड में यूज होता है। लाइक, जैसा हमने देखा कि आईओटी में यूज होता है, मोबाइल एप्लीकेशंस के डेवलपमेंट में यूज होता है, डेस्कटॉप एप्लीकेशन के डेवलपमेंट में यूज होता है, वेब पेजेस में यूज होता है, सर्वर साइड पे यूज होता है। तो ओवरऑल JavaScript बहुत ही वाइड स्कोप है इसका। अगर आप इसको सीखते हैं तो आपके पास करियर के बहुत सारे ऑप्शन हैं। आप किसी भी फील्ड में जा सकते हैं, like front end, mobile application development या बैक एंड डेवलपमेंट, किसी में भी आप जा सकते हैं। इसलिए हम JavaScript को बेसिक से सीखेंगे। हम अब अपने आने वाले videos में इसको देखेंगे कैसे लाइक हम वेरिएबल डिक्लेयर करते हैं, कैसे फंक्शन डिक्लेयर करते हैं, कैसे हम क्लासेस बनाते हैं, कैसे फंक्शंस को कॉल करते हैं, हमारे लॉजिक्स क्या होते हैं, ये सब सारी चीज़ें हम आने वाले upcoming videos में देखेंगे। अभी के लिए अगर हम बात करें तो JavaScript को अगर आपको यूज़ करना है तो आप ब्राउज़र के कंसोल में जा सकते हैं, वहाँ पे इंस्पेक्ट करने के बाद वहाँ पे आप यूज़ कर सकते हैं, वहाँ पे आप JavaScript के कोड्स को लिख सकते हैं। आप Node.js यूज कर सकते हैं। Node.js क्या है कि एक JavaScript का रन टाइम एनवायरनमेंट है जो कि JavaScript को रन करने के लिए एक एनवायरनमेंट देता है जिसमें आपके JavaScript के कोड रन करते हैं। आप वेब पेजेस क्रिएट कर सकते हैं जिसके अंदर आपके JavaScript का कोड रन। इस वीडियो में इतना ही। Thanks for watching. Please subscribe, like and share the deeply.